Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services में फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, हम आपके लिए CHO का क्लास कंडक्ट करवा रहे हैं और जो हमारी क्लासेज चल रही है वो प्रीवियसली क्वेश्चन पेपर के रिगार्डिंग आप सभी लोगों के लिए क्लासेस चल रही है, जिसमें हम आपको बताते हैं कि पिछली बार जो क्वेश्चन पेपर आए थे वो किस प्रकार के होते हैं, कैसे उनको सोल्व करना है और जो अपकमिंग क्वेश्चन पेपर हैंगे वो कैसे आ सकते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आप सभी लोगों को आने वाले CHO exam में देखने को मिल सकता है, जो कि आपका जो एग्ज़ाम है वो I think दिसंबर के लास्ट एंड में या जनवरी के वीक में आपको हो सकता है। ठीक है, तो उसी के रिगार्डिंग क्लासेज चल रही है। यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबा दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरीके की क्लासेस आपको डायरेक्ट आपके मोबाइल फ़ोन पे ऑटोमेटिकली पहुंच जाएगा। तो बिना किसी टाइम डिले के हम बढ़ते हैं हमारी क्लास की ओर। इससे पहले एक और इन्फॉर्मेशन, यदि किसी भी स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन पेपर चाहिए तो वो हमसे क्वेश्चन पेपर ले सकता है विथ मिनिमल चार्जेस से। ठीक है, तो बिल्कुल ही आप टाइम वेस्ट ना करिए और बढ़ते हैं हमारी क्लास की ओर। तो पिछली बार जब मैंने लास्ट टाइम जो क्वेश्चन पेपर करवाए थे आपको, तो 60 क्वेश्चन के अराउंड मैंने आपके साथ डील करवा दिए थे। आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है 61 से क्वेश्चन हम यहाँ पे सोल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले है कि क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन को हमेशा टू टाइम से पढ़ना है आपको, ठीक है, और बिल्कुल इत्मीनान से पढ़ना है, कोई जल्दबाजी नहीं है। अभी क्वेश्चन पेपर बहुत अच्छे से रीड करना है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, if you BMI body mass index is 25 to 30 is falls within the, ठीक है, तो यहाँ पे क्या पूछा गया, ठीक है, तो यदि आपका जो BMI है, ठीक है, अब ऑटोमेटिकली इसका क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग बता पाएंगे जब मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे BMI का पूछा है कि यदि आपका जो BMI है वो 25 से लेके तो और बिलो से 30 है, क्या है, 25 से लेके और बिलो से 30 है तो उसको क्या बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है 25 से लेके और बिलो से 30 है तो हम उसको क्या बोल सकते हैं। ठीक है, तो इससे पहले ये क्वेश्चन को पढ़ने से पहले आप सभी लोगों को पता होना चाहिए स्टूडेंट्स कि what is the BMI। ठीक है, ठीक है, क्या है BMI। ठीक है, तो BMI को बोलते हैं बॉडी मास इंडेक्स। ठीक है, क्या बोलते हैं, बॉडी मास इंडेक्स। ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स इसको बोला जाता है। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना है। ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स क्या है, अब सबसे पहले इसको हम बॉडी मास जो इंडेक्स है, ठीक है, इसके इसको अलग अलग कैटेगरी वाइज क्या करा है, डिवाइड किया गया है। यदि ज़्यादा BMI भी आता है तो भी वो गलत होता है और ज़्यादा कम BMI आता है तो भी वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप समझेंगे हम कि BMI का क्या होता है। ठीक है, तो जैसे BMI बताया मैंने आपको, है ना, BMI होता है बॉडी मास इंडेक्स। ठीक है, इसमें क्या है कि अलग अलग कैटेगरी वाइज हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं ना। तो सबसे पहले हम यदि BMI को किसी भी पर्सन का निकालना है तो बी BMI का एक फॉर्मूला यहाँ पे क्रिएट होता है जो कि मैं बताने वाला हूँ। BMI is equal to weight इन केजी, ठीक है, क्या होगा, वेट इन केजी होगा, ठीक है, ध्यान रखना weight in KG, height in metre square, ठीक है, हाइट इन मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। कभी-कभी एग्जाम में आपसे बीएमआई का क्वेश्चन ना देके आपसे टोटली क्या पूछा जाएगा, फॉर्मूला पूछ लिया जाएगा, तो you should be prepare for this formula, ठीक है। तो आपको इसके लिए भी तैयार रहना है। यदि आपसे कोई बीएमआई की कैटेगरीज नहीं पूछी है तो देन आपसे क्या है कि फॉर्मूला पूछ लिया जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो बीएमआई होता है जो कि आपको कहाँ देखने को मिलता है, मैं सिंपल सा बताऊँ, जब भी अभी आपकी बॉडी में जब भी आपके हार्मोनल्स वगैरह का इम्बैलेंस होता है, जैसे हाइपरथायरॉयडिज्म वगैरह होता है, तब आपका बीएमआई इंक्रीज हो जाता है, और हाइपोथायरो-, हाइपोथर्मिया, हाइपोथायरॉयडिज्म में आपका बीएमआई डिक्रीज हो जाता है। ये कुछ क्लिनिकल कंडीशंस है जहाँ पे कि आपका जो बीएमआई है वो अल्टर्ड होता है, ठीक है। तो अब बात करेंगे हम, आपको फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद में ही रखना है, ठीक है। फॉर्मूला याद रखोगे तभी जाके आप एग्जाम में क्या है कि इसका बीएमआई को कैलकुलेट कर पाओगे। ये क्वेश्चन आता है, कभी-कभी क्वेश्चन क्या होगा कि आपको यहाँ पे पेशेंट का कंडीशन दे दिया होगा कि वेट इतना होगा और हाइट्स इतना होगा, ठीक है। फिर आपको क्या है कि बीएमआई आपको यहाँ पे निकालना होगा, ठीक है। चलिए आप कैटेगरी वाइज में बीएमआई को बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम नॉर्मल बीएमआई की, ठीक है। नॉर्मल बीएमआई कितना होता है, जो नॉर्मल बीएमआई होता है वो आपका 18 पॉइंट से लेके 18.5 से लेके, ठीक है, 18.5 से लेके कितना होता है, 24.9, ठीक है। ये नॉर्मल बीएमआई होता है एक नॉर्मल अडल्ट पर्सन का, ठीक है। और जब यदि बात करें मैं ओवर का, ठीक है, ओवर कितना होता है ओवर वेट का, तो ओवर वेट का होता है 25 से लेके 28, ठीक है, 25 से लेके कितना होता है स्टूडेंट्स, 28 होता है, ठीक है। और इससे बात करूँ ओबेसिटी, ओबेसिटी कब बोल सकते हो, जब आपका जो बीएमआई होता है वो अट्ठाईस, अट्ठाईस केजी से क्या होता है ज़्यादा होता है, तब इसको क्या बोल सकते हो आप, ओवरवेटेड बोल सकते हो, ठीक है। आ, तो यहाँ पे जो पड़ रहा है सबसे नॉर्मल कितना होता है, 18 पॉइंट से लेके तो 24.9 तक केजी आपका एक नॉर्मल अडल्ट पर्सन का बीएमआई होता है। ओवर कितना होता है, ओवर होता है 25 से लेके तो 28 केजी तक आप इसको ओवर बोल सकते हो। यदि 28 केजी से कम आ रहा है डेट मीन्स कि वो ओवर वेटेड है, ठीक है। और that is not a obesity, that is only the overweighted person, ठीक है। और नेक्स्ट अपकमिंग क्या है, जो नेक्स्ट अपकमिंग चीज़ है वो क्या है कि ओवर वेटेड, ठीक है, जो ओबेस हो जाता है, ठीक है, ओबेसिटी जिसको बोल सकते हैं वो 28 से ज़्यादा है तो ओबेसिटी बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आगे चलते हैं, ओबेसिटी में भी आपको क्या है कि अलग-अलग टाइप्स की क्लासिफिकेशन देखने को मिलते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे हम माइल्ड का, ए, हर किसी चीज़ में माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर होता है, ठीक है। क्या होता है, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, ठीक है, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर होता है। यदि पर्सन आपका 28 से लेके 30 की कैटेगरी में है तो वो क्या है कि आपका माइल्ड, माइल्ड ओबेसिटी हो है, ठीक है।
मॉडरेट क्या है, यदि पर्सन आपका 31 से लेके तो 33 केजी तक है तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, मॉडरेट ओबेसिटी बोल सकते हैं, ठीक है। और यदि सीवियर ओबेसिटी का मैं बात करूं तो सीवियर में आपका 34 से लेके तो 37 केजी तक यदि पर्सन चला जाता है तो that is called the severe obesity person, ठीक है। इसके बाद एक और सेकेंड फोर्थ वन जो कैटेगरी यहाँ पे हमको आता है कौन सा होता है, प्रो मॉर्बिड ओबेसिटी, ठीक है, जो 37 से ज़्यादा होती है, जिसको हम वेरी सीवियर या प्रो मॉर्बिड ओबेसिटी जिसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो बीएमआई के रिगार्डिंग, अब इसके रिगार्डिंग जितना भी क्वेश्चंस आप सभी लोगों के सामने आएगा एग्जाम में, सीएचओ के एग्जाम में, और ये डेफिनेटली आता है क्योंकि ये सीएचओ का जो पेपर है ना आपका, ये बीएमआई आपको वहाँ पे बच्चों को निकालना होगा, किसी अडल्ट पर्सन का भी निकालना होगा, तो इसीलिए आपसे ये इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो कि आप डेली रूटीन में कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ से आपका बीएमआई का यहाँ फंडा क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका कि यदि पर्सन ज़्यादा ओबेस है, ठीक है। अब मान के चलिए कि यदि पर्सन अंडर वेटेड है तो फिर आप इसको कैसे कैसे सोल्व करोगे। तो यदि पर्सन अंडर वेटेड है तो उसके लिए बीएमआई होगा 18.5 से लेके, है ना, तो कितना होगा 17.5। इसको क्या बोलेंगे हम, इसको अंडर न्यूट्रिशनल बोलेंगे या अंडर वेटेड बोलेंगे, ठीक है। अब देखेंगे इसकी कैटेगरी क्या क्या होती है, ठीक है। तो इसमें भी आपको माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर, ठीक है, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर और प्रोफाउंड, ठीक है। चार कैटेगरी हमेशा बीएमआई में ध्यान रखना है, चारों कैटेगरी के रिगार्डिंग आपसे चीज़ें पूछी जाएंगी। माइल्ड में कितना होगा, 16.5 से लेके तो 17.5, ठीक है, इतना इसका माइल्ड रहता है, ठीक है। यदि पर्सन का जो वेट है, यदि पर्सन का वेट है 17.5 से लेके तो 16.5 तक है तो इसको माइल्ड बोलेंगे, ठीक है। मॉडरेट कितना होगा, मॉडरेट होगा आपका 16.5 से लेके तो 15.5 तक इसका देखने को मिलेगा, ठीक है। और सीवियर कितना होगा, सीवियर होगा आपका 15.5 से लेके तो 14.5 तक देखने को मिलेगा। और यदि आपकी बात करूँ प्रोफाउंड का, ठीक है, तो प्रोफाउंड होगा 14 से लेके कम, ठीक है। 14 केजी से यदि आप पर्सन का वेट है वो कम है तो आप इसको सीवियर माल नरिश्ड बोल सकते हो या अंडर वेटेड बोल सकते हो या प्रोफाउंड वेटेड बोल सकते हो, ठीक है। तो जो भी बीएमआई के रिगार्डिंग आप क्वेश्चन बनेंगे आपके सीएचओ एग्जाम में, वो सारे ही डील करवा दिए। आपको क्या करना है, आपको इसका फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। फॉर्मूला मैं एक बार और बता देता हूँ ताकि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट्स आपके लिए नहीं होगा, ठीक है। बीएमआई कितना है, बीएमआई वेट सिंपल सा याद रखना, वेट इन केजी याद रखना, हाइट इन मीटर स्क्वायर याद रखना, ठीक है। और यदि मान के चलो किसी का भी वेट कितना भी दिया होगा तो उसके हिसाब से आप इसका हाइट और वेट आपको दे के क्वेश्चन में यहाँ से सोल्व करवा लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन के आंसर की ओर बढ़ते हैं, हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जो क्वेश्चन का आंसर है देखें क्या भाई, पच्चीस से लेके तो आपका कितना है तीस, ठीक है। ज़रूरी नहीं है जो बुक वैल्यू कभी-कभी बुक के अकॉर्डिंग नहीं होती, ठीक है। तो इसको ओवर वेटेड बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, ओवर वेटेड बोलेंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या अंडर वेटेड है, तो अंडर वेटेड मैंने आपको बताया सत्रह अट्ठारह पॉइंट फाइव फाइव से लेके तो कम होगा, वो अंडर वेटेड होगा। हेल्थी वेट, तो इसका हेल्थी वेट है इसको नहीं बोल सकते, ओबेसिटी भी इसको नहीं बोल सकते, ठीक है, और इसको ओवर वेटेड बोलेंगे जो कि अट्ठाईस से लेके तीस में रहता है, ठीक है। तो अट्ठाईस से तीस में होगा, that means over obesity, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है लेस देन थर्टी, ठीक है। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। कभी कभी क्या है कि एग्जाम में जो वैल्यू रहती है वो फ्लक्चुएट रहती है, अलग अलग डिफरेंट रहती है, तो आपको प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज़ करके आपकी एक्यूरेट वैल्यू को यहाँ पे डिफ्रेंशिएटेड करना होगा, ठीक है। तो I hope आपसे यहाँ से बीएमआई के रिगार्डिंग आपके जो भी बीएमआई के रिगार्डिंग आप क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, आपके आने वाले एग्जाम में वो आप कभी भी इसको गलत नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो, तो ये बीएमआई का पोर्शन यहाँ पे आप सभी लोगों के साथ में डील हो गया, ठीक है। बीएमआई के रिगार्डिंग हमेशा ही क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। चलिए सिक्सटी टू नंबर के क्वेश्चन का बात करते हैं। Calculate the drop rate for rate for the intravenous fluid plan for the 120 ml over 3 hour 1 ml GTT, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है और ये क्वेश्चन है ना यूनिवर्सल क्वेश्चन है, मैं आपको बता देता हूँ ये यूनिवर्सल क्वेश्चन है। जैसे आपका ओ पॉजिटिव ओ वो ब्लड ग्रुप होता है जिसमें भी पर्टिकुलर ओ नेगेटिव होता है, यूनिवर्सल डोनर होता है, वैसे ये वाले जो क्वेश्चन होता है ड्रग कैलकुलेशन, ठीक है, ये क्वेश्चन आता है आपके ड्रग कैलकुलेशन के अंडर। और ये ड्रग कैलकुलेशन के जो भी क्वेश्चन होते हैं वो आपको किसी भी एग्जाम में अपनी प्रेजेंस को शो ज़रूर करते हैं, ठीक है। तो भैया क्या है कि जो ड्रग कैलकुलेशन है, ठीक है, पढ़ेंगे यहाँ पे अलग अलग टाइप्स के, बट आपसे एग्जाम में यहाँ सिंपल ही क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को लीव कर देते हैं, बट बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको बस फॉर्मूला को याद में रखना है, ठीक है। आ, क्या है, calculate the draw rate of the intravenous fluid, ठीक है। यहाँ पे क्या पूछा है हमको, कैलकुलेट करना है जो फ्लूइड चल रहा है हमारा, ठीक है, फ्लूइड कितना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके फॉर्मूला की, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या आएगा आपका, फॉर्मूला आता है आपको सभी को पता होना चाहिए, टोटल वॉल्यूम, ठीक है, total fluid volume, total fluid volume बोल सकते हो, ठीक है, टोटल फ्लूइड वॉल्यूम बोल सकते हो, टाइम इन मिनट, ठीक है। ध्यान रखना है यदि आपके क्वेश्चन में टाइम यदि मिनट्स में नहीं है या हार्डली दिया है तो फिर उसको चेंज करना पड़ेगा, और पर्टिकुलरली यदि आपका जो टाइम है वो पहले से ही मिनट्स में दे रखा है तो आपको इसको चेंज नहीं करना है, ठीक है। फिर डिवाइडेड बाय the GTT पर पर देखना है, ठीक है, जीटीटी कितना है, ठीक है, ड्रॉप्स पर फैक्टर होता है, जीटीटी का मतलब होता है ड्रॉप्स पर फैक्टर, ठीक है, टोटल ड्रॉप्स पर फैक्टर, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होगा, ठीक है, हो गया ना टोटल वॉल्यूम, ठीक है, टोटल वॉल्यूम इन एमएल, ठीक है, टोटल वॉल्यूम इन एमएल हो गया, टाइम इन मिनट्स और टॉप ड्रॉप्स फैक्टर, ठीक है, तीनों फॉर्मूला को याद रखना है तभी जाके आप इसको कैलकुलेट कर पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम अपना फॉर्मूला यहाँ पे पुटअप करेंगे, ठीक है। फॉर्मूले में क्या था, कि जो हमारा ये one twenty, one twenty M L यहाँ पे क्या है कि हमारा क्या है कि टोटल फ्लूइड है, ठीक है। और यहाँ पे पूछा गया है थ्री घंटे का, ठीक है, थ्री घंटे का है तो हमें थ्री इंटू सिक्सटी करना पड़ेगा, क्योंकि हमें जो थ्री घंटे हैं, थ्री आवर्स है, उसको हमें मिनट्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। फिर हमारा जी टी टी कितना है, ड्रॉप्स पर फैक्टर, तो ड्रॉप्स पर फैक्टर है हमारा ट्वेंटी जी टी टी, ठीक है। तो अब इसको हम कैलकुलेट करते हैं, तो थ्री सिक्सटी को आप इसमें से डिवाइड कर सकते हो या कैसे भी कर सकते हो, ठीक है। सबका अपना अपना एक फॉर्मूला होता है कि किस प्रकार से इसको निकालना होता है, ठीक है। चाहे तो आप इसको कट कर सकते हो, वन ज़ीरो से वन ज़ीरो चला जाएगा, ठीक है। और सिक्स, सिक्स इंटू थ्री कितना होता है तो अट्ठारह होता है, छः छः हमारा छः तीन अट्ठारह, ये अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से इसको याद रख सकते हो, ठीक है। तो देन आप फिर, फिर से बात करेंगे, अट्ठारह हो गया, अट्ठारह से फिर इसको क्या कर सकते हो आप, इसको डिवाइडेड कर सकते हो, ठीक है। अट्ठारह से यदि आप इसको डिवाइडेड करने जाओगे तो आपका होगा अट्ठारह, अट्ठारह इंटू अट्ठारह वन, ठीक है। फिर आपके पास कितना, कितना बच जाएगा, कितना बचेगा अट्ठारह, ठीक है। फिर इस पर आप इसको डिवाइडेड कर लोगे, इस प्रकार से इसको डबल कर लोगे तो आपके क्या होगा कि यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको हर तरीके सभी को क्या है कि सभी का कैलकुलेशन अलग-अलग होता है, कोई पहले इसको कैलकुलेट करेगा, देन कोई इसको पहले इंटू करेगा, फिर इस प्रकार से आपका आंसर यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो जो आपका आंसर आने वाला है वो थर्टी ड्रॉप्स पर मिनट्स आएगा, ठीक है, थर्टी ड्रॉप्स पर मिनट आएगा। कुछ नहीं करना है, टोटल आपको याद रखना है, ठीक है, थ्री, थ्री इंटू सिक्सटी याद रखना है, ठीक है, ट्वेंटी यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। क्या रखना है, ट्वेंटी याद रखना है, ठीक है। यदि आप इसको कैलकुलेट भी करते हो तो मैं आपको कैलकुलेट करके बता देता हूँ, ठीक है। आ, कितना हो गया है, मान के चलिए थ्री हो गया ये, और एक सौ अस्सी मिनट्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो हो गया हमारा एक सौ अस्सी मिनट हो गया, ठीक है। एक सौ अस्सी मिनट हो गया मतलब कि वो ज़्यादा हो गया, एक सौ अस्सी मिनट हो जाएगा तो हम इसको कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। अब बात करेंगे हम जीरो से जीरो को डिवाइडेड कर देंगे, ठीक है, बचेंगे हमारे पास दो, ठीक है, कितने बचेंगे, दो बचेंगे, ठीक है। फिर इसको इंटू कर लेंगे, है ना, तो इंटू करेंगे तो चौबीस हो जाएगा, ठीक है, दो सौ चालीस आएगा। अब अट्ठारह को यहाँ से डिवाइडेड करोगे तो अट्ठारह सौ वन अट्ठारह और अट्ठारह को अट्ठारह, फिर यहाँ पे कितना बचेगा आपके पास, दो बचेगा, तो दो इसमें ऐड करेंगे तो सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी बचेगा तो अट्ठारह इंटू सिक्सटी थ्री बार जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से इस प्रकार से करके आपका तेरह ड्रॉप्स पर मिनट्स यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने बिल्कुल एक्यूरेट आपको यहाँ पे बता दिया कि किस प्रकार से आप इसको कैलकुलेट करके अपने आंसर को ले सकते हो। ज़रूरी नहीं कि आपको वैल्यू इसी प्रकार का दिया रहेगा, वैल्यू चेंज हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे आपका एम एल्स पूछा है, पर, पर मिनट्स पूछा है, पर हार हो सकता है, ये डिफरेंट है। बट इस प्रकार का क्वेश्चन आपको आने वाले C H O exam, C H O exam में ज़रूर से ज़रूर देखने को मिलेगा ही सही, ठीक है। चलिए, तो आई होप आपको ड्रग कैलकुलेशन का जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे समझ में आ गया, ठीक है। सबसे जो ड्रग कैलकुलेशन के क्वेश्चन होते हैं उसमें सबसे पहले आपको क्वेश्चन को बहुत केयरफुली पढ़ना होता है कि what is the examiner asking from the question, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी जीटीटी नहीं होता है तो जीटीटी पूछा जाता है, कभी-कभी टाइम नहीं होता है तो टाइम पूछा जाता है, कभी-कभी फ्लूइड नहीं होता है तो फ्लूइड पूछा जाता है। तो जो एग्जाम में पूछा जा रहा है वही आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं हम नेक्स्ट नंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, क्या पूछा गया था।
Psychological rate, rate is the associated with the which stage of the sleep, ठीक है। तो यहाँ पे स्लीप के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा गया है। तो सबसे जो बेस्ट स्लीप होती है, जो आर एम ई होती है रे, ठीक है, जो स्लीप होती है आर ई एम स्लीप होती है, चार, चार या चार या पाँच कैटेगरीज हमारी स्लीप की जो साइक फेजेस चलती है। नॉन रैपिड आई स्लीप है, ठीक है, non rapid eye movement sleep है, ठीक है। यदि इसका फुल फॉर्म कुछ पूछा जाता है तो रैपिड, ठीक है, याद रखना है, ठीक है, रैपिड आई मूवमेंट, ठीक है, रैपिड आई मूवमेंट होता है जो कि एक साइकोलॉजिकल रेस्ट के लिए एसोसिएटेड है। एक non rapid eye sleep movement होती है, एन आर एम होता है, जिसको N R N R M होता है, ठीक है, नॉन रैपिड आई मूवमेंट ने एन आर ई होता है, ठीक है। तो इनको आपको याद में रखना है, ठीक है। इस प्रकार से आप याद रखोगे तो आपको किसी भी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा और किसी भी एग्जाम में आपको एग्जाम के लिए राइट क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। इसमें तो स्टेज फर्स्ट में नहीं होता है, आर एम ए स्लीप होता है, साइकोलॉजिकल स्लीप स्टेज फोर्थ में नहीं होता है, स्टेज फोर्थ में देखने को मिलता है, ठीक है, ड्रीम्स वगैरह देखने को मिलता है, ठीक है। और ये सब, और देखो इसमें क्वेश्चन कैसे बनते हैं कि सबसे ज़्यादा लॉन्गेस्ट स्लीप कौन सा होती है, लीस्ट, लीस्ट टाइप के मिनट्स होती है। जो आर एम स्लीप होती है वो जिसमें सबसे ज़्यादा आर एम स्लीप है हमारे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम का रहता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना। जो लास्ट में आती है वो ड्रीमी स्टेज रहती है, जो कि हमारे मॉर्निंग मॉर्निंग के टाइम पर हमको देखने को मिलती है, ठीक है। और ये इस प्रकार से जो स्लीप रिपीटेडली चलती रहती है, ठीक है, इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। चलिए बात करेंगे हम नेक्स्ट नंबर के क्वेश्चन पे। Which of the following is the example of the inter intentional torts, ठीक है, टोट, ठीक है। तो ये जो टोट्स वगैरह हैं इसके रिगार्डिंग भी बहुत अच्छे अच्छे एमसीक्यू आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। इंटेंशनल टोट हो गया, टेंशनल टोट हो गया। अब इनको बारे में हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे कि क्या क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है कि which one of the following the example of the intentional tort, ठीक है, breach of the duty, false imprisonment, ठीक है, माल प्रैक्टिस या नेग्लिजेंस, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन जाता है वो कल जाता है फॉल्स इम्प्रेसमेंट, ठीक है, इंटेंशनल है, ठीक है, इंटेंशनल है डेट मीन्स कि जानबूझ के किया गया है, ठीक है, जानबूझ के किया गया है, ठीक है। टोट क्या होता है कि जो कोई पर्सन क्या करता है, कमिटेड करता है, ठीक है, कमिटेड क्या करता है कि हाँ उसको कुछ काम करना है या पर्टिकुलर चीज़ों को काम करना है या हानि पहुँचाना है या जो भी पर्टिकुलर होता है, टोट्स का मतलब यही होता है, ठीक है। जिसमें क्या करता है कि पर्सन क्या कर सकता है, किसी को जानबूझ के इंजुरी वगैरह कर सकता है, ठीक है, हार्म पहुँचा सकता है किसी भी तरीके से, ठीक है, तो वो टोट्स में आता है, ठीक है। अब इसका जो क्लासिफिकेशन है, हम तो पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन भाई, ठीक है। एक तो होता है इंटेंशनल टोट होता है और एक अनइंटेंशनल होता है जिसमें जानबूझ के किया गया टोट्स होता है, ठीक है। इंटेंशनल टोट्स में क्या क्या आता है स्टूडेंट्स, तो इंटेंशनल टोट्स में आपको बताना है, सबसे पहले तो आता है फॉल्स इम्प्रेसमेंट आ गया, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा आपका असल्ट आ जाएगा, ठीक, क्योंकि असल्ट भी क्या होगा कि ये आपको जानबूझ के किया जाता है किसी भी पर्सन। एक तो बैटरी आ जाएगा, ठीक है, बैटरी भी ध्यान में रखना है, बैटरी चार्जिंग वाला बैटरी नहीं है, इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है, ठीक है। और क्या क्या आ जाएगा, इमोशनल डिस्ट्रेस हो जाएगा, ठीक है, बैटरी आ जाएगा, ये सारी चीज़ें इसमें आएगी, ठीक है। अब फिर बात करेंगे हम अनइंटेंशनल। अनइंटेंशनल में आपका नेग्लिजेंस आ जाएगा, ठीक है, नेग्लिजेंस आएगा, ठीक है, माल प्रैक्टिस आएगा, ब्रीच ऑफ द ड्यूटी आएगा, ठीक है। ध्यान रखना है आपको, सुनने पे ज़्यादा फोकस करना है, ब्रीच ऑफ द ड्यूटी, ठीक है, breach of the duty, malpractice, ठीक है, और नेग्लिजेंस, these are three जो टोट्स हैं हमारे वो किस में आते हैं, अनइंटेंशनल में आते हैं, ठीक है। और सबसे आप बात करेंगे हम किस किस का, एक एक का डिटेल में बता देते हैं ताकि आने वाले एग्जाम में आप सभी लोगों को इसका लाभ मिल पाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम किसका, अनइंटेंशनल का, ठीक है, अनइंटेंशनल टोट, ठीक है। अनइंटेंशनल टोट का हम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम किसका, नेग्लिजेंस, ठीक है। भैया नेग्लिजेंस से क्या होता है कि नेग्लिजेंस होता है जिसमें कि आप सभी लोगों को किसी भी पर्टिकुलर, या जैसे आप जॉब में हो as a nursing officer work कर रहे हो, ठीक है, वर्क कर रहे हो, जिसमें क्या है कि आपके सामने एक पेशेंट रखा गया है और वो पेशेंट क्या है, हाइपरटेंसिव पेशेंट है, ठीक है। बट आपको टाइमली क्या करना था, इसका बीपी लेना था, but load of the work आप इसका कर सकते हो, इसका बीपी नहीं ले पा रहे हो कंडीशनल के अकॉर्डिंग, तो फिर क्या होगा कि पेशेंट जो है कि स्ट्रोक में चला जाएगा, that is called the negligence, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन या सेकंड एग्जांपल यदि मैं बात करूँ तो सेकंड एग्जांपल है कि आपको एक पर्सन है जिसको थोड़ा सेमी या अनकॉन्शियस पेशेंट है, उसको क्या है कि आपको साइड रेल्स को ऊपर, साइड रेल्स को लॉक करना था, बट अनफॉर्चुनेटली आपने क्या किया है कि साइड रेल्स को आ, नहीं एलिवेट नहीं किया है, उसको लगाया नहीं है और पेशेंट क्या है कि फर्श पे गिर गया है, तो that is called the negligence, ठीक है। मतलब टोटल कुल मिला के बात है कि यदि आपको कोई सा काम दिया गया है और उस काम को आपने इग्नोर कर दिया, नेग्लिजेंस कर दिया, तो that is called the negligence tort. और ये आता है आपका अनइंटेंशनल में, क्योंकि आपने जानबूझ के नहीं किया है, जानबूझ के नहीं किया है क्योंकि आपके पास वर्क अपलोड ज़्यादा था, इस वजह से आपने वो काम को नहीं किया है, ठीक है। तो इस प्रकार के तरीके से जो भी आपका टोर्ट्स वगैरह आता है, बहुत सारी ऐसी प्रैक्टिस होती है जहाँ पे इस प्रकार के एरर आप सभी लोगों के सामने हो सकते हैं, ठीक है। तो ये टोर्ट्स इसमें आता है, ठीक है। तो इसका हो गया आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेग्लिजेंस का आपके सामने क्या हो गया स्टूडेंट्स, कंप्लीट हो गया। अब बात करेंगे हम किसका, अब बात करेंगे हम किसका, माल प्रैक्टिस का, ठीक है भाई। माल प्रैक्टिस क्या है, तो माल प्रैक्टिस होता है जिसमें आपकी देखा जाता है कि जो आप एज ए नर्सिंग ऑफिसर हो, रजिस्टर्ड नर्स हो, यदि आप रजिस्टर्ड नर्स हो तो आपको पास आपकी जो प्रैक्टिस है वो बिल्कुल प्रैक्टिस एक्यूरेट होना चाहिए, जिसमें पेशेंट को कोई हार्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। बट गलती से क्या करा है कि आपकी जो प्रैक्टिस है वो रॉन्गफुल है, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि यदि आपको बोला गया है कि आपको इस मेडिकेशन को क्या करना है, आईवी देना है या आईएम देना है, ठीक है, बट आपने क्या करा है कि रॉन्ग प्रैक्टिस कर दिया है। जो आई आईएम मेडिकेशन देना थी वो आईएम दे दी, जो आईवी देना थी वो आईएम दे दी, ठीक है। इस प्रकार से हो सकता है मेडिकेशन एरर हो सकता है, यदि कोई सा प्रोसीजर वगैरह करना है तो वो हो सकता है, यदि आपको राइल्स ट्यूब डालने को बोला है, ठीक है, तो फिर इस प्रकार का होता है, जैसे आपने राइल्स ट्यूब वगैरह डाला है और गलती से फिर क्या हुआ कि जो राइल्स ट्यूब है आपको नहीं पता है वो लंग्स में चला गया है, तो डैट इज़ कॉल्ड द क्या होता है, माल प्रैक्टिस होता है। और सडनली फिर क्या है कि पेशेंट को क्या हो जाएगा, रेस्पिरेटरी अरेस्ट वगैरह हो जाएगा, ठीक है।
तो इस प्रकार से चीज़ें आ जाती है, इसमें आ जाती है। टोटली देखो, टोटली यदि सिंपल लैंग्वेज में आपको बताया जाए ना स्टूडेंट्स, तो क्या है कि यदि जो गलत प्रैक्टिस, ठीक है, गलत प्रैक्टिस करने से किसी भी पेशेंट को हार्म हो जाना, that is called the malpractice, ठीक है। माल प्रैक्टिस मतलब गलत तरीके से प्रैक्टिस करना, ठीक है, जो कि हमारे झोला छाप डॉक्टर करते हैं गाँव में, ठीक है। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना, ठीक है। चलिए तीसरे नंबर का क्या होता है कि ब्रीच ऑफ द ड्यूटी, ठीक है। ब्रीच ऑफ द ड्यूटी क्या है कि जो ब्रीच ऑफ द ड्यूटी है वो बहुत ही अच्छे तरीके से बता दे, ठीक है, गलत तरीके से आपको ड्यूटी करना, ठीक है। मान लीजिए जो भी नर्सिंग ऑफिसर्स है, आजकल क्या होता है कि गवर्नमेंट में बहुत सारे नर्सिंग ऑफिसर्स, जैसे कि मान के चलो मैं खुद बताता हूँ आपको कि आठ बजे से ड्यूटी रहती है, ठीक है। अब कितना रहता है, आठ बजे से ड्यूटी रहती है, ठीक है, और भाई दो बजे तक ड्यूटी रहती है, ठीक है, आठ से लेके तो दो बजे तक ड्यूटी रहती है। बट क्या करते हैं, आते तो साढ़े आठ बजे और चले जाते कितने, बारह एक बजे तक ही चले जाते सब लोग, ठीक है। तो क्या होता है इसमें, ये ब्रीच ऑफ द ड्यूटी है। आपका जो ड्यूटी आवर है वो सिक्स आवरली है, बट क्या कर रहे हो आप सिक्स आवरली ड्यूटी नहीं करके फोर टू फाइव आवरली ही क्या कर रहे हो, ड्यूटी कर रहे हो, that is called the breach of the duty, ठीक है। ब्रीच ऑफ द ड्यूटी है मतलब आप आठ साढ़े आठ बजे आए, कभी ग्यारह बजे चले गए, कभी बारह बजे चले गए, कभी एक बजे चले गए, टोटली आपने दो बजे तक का आपका ड्यूटी नहीं किया, that is called the breach of the duty, ठीक है। ये ब्रीच ऑफ द ड्यूटी आपकी ज़रूरी नहीं हॉस्पिटल में ही होता है, ठीक है, मेनी अदर्स जहाँ पे आप काम कर रहे हो वहाँ पे भी होता है, ठीक है, हॉस्पिटल में भी होता है, टीचिंग कॉलेज में भी होता है, सब जगह होता है। मतलब अपनी ड्यूटी को प्रॉपर तरीके से नहीं करना, that is called the breach of the duty, ठीक है। इस कंडीशन में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आपके क्या क्या हो गए, दो चीज़ें जो मैंने बताई आपको, ठीक है। चीज़ें क्या क्या बताई आपको मैंने कि आपको एक तो चीज़ें बताई है कि जिसमें आपको माल प्रैक्टिस है, ठीक है, और सेकंड चीज़ें क्या है, माल प्रैक्टिस हो गया आपका, नेग्लिजेंस हो गया, ब्रीच ऑफ द ड्यूटी हो गया। अब करेंगे हम बात इंटेंशनल टोट का, ठीक है। इंटेंशनल टोट है कि जानबूझ के किया गया कोई भी अपराध, ठीक है। मतलब सबसे पहले बात करेंगे किसका, असॉल्ट का, ठीक है। असॉल्ट का मारपीट वगैरह है कि किसी को भी किसी भी तरीके से हानि पहुँचाना है, ठीक है, बॉडीली थ्रेट, थ्रेट करना है, ठीक है, थ्रेट करना है, हानि पहुँचाना है, असॉल्ट करना है, ठीक है, ये जानबूझ के ही पर्सन करता है, ठीक है, जानबूझ के क्या पर्सन करता है, जिसमें कभी ऐसा नहीं होता है कि वो बिना जानबूझ के ही करता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या होता है, और क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है, बैटरी है। बैटरी का सबसे सिंपल सा देखो, बैटरी बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ पे ना बहुत सारा की बैटरी अलग अलग तरीके से काम करता है यहाँ पे बैटरी, ठीक है। तो बैटरी होता है कि हमें ना अनइंटेंशनल टोट, ये इंटेंशनल टोट है मतलब विदाउट किसी की परमिशन से यदि हम प्रोसीजर करने वाले हैं तो you should inform to वो पेशेंट की कि we are performing this this type of the procedure to, ठीक है, तो हम, हम उसको बताएंगे, ठीक है। बट क्या होता है कि यदि आपने बिना परमिशन से पेशेंट के I am injection लगा रहे हो, ठीक है, तो वो टचिंग वगैरह जो भी होती है, ठीक है, जानबूझ के किया गया, जो जान एक ही जो टचिंग किया गया है, ठीक है, वो क्या आता है, बैटरी आता है, ठीक है। जिसमें क्या होता है कि आप क्या कर सकते हो, किसी की परमिशन के बिना उसको टच कर लेते हो, that is called the battery, ठीक है। फॉल्स इम्प्रेसमेंट क्या है, सज़ा देना, ठीक है। फॉल्स इम्प्रेसमेंट क्या होता है, क्या आएगा आपका, सज़ा आएगा, ठीक है। जिसमें क्या होगा कि हम क्या कर देंगे कि सजा, इस टाइप का जो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फॉल्स इंप्रेसमेंट में आएगा, बहुत सारी चीज़ें आती है। फॉल्स इंप्रेसमेंट किसी के बारे में गलत धारणा कर देना, ठीक है, किसी के बारे में क्या हो जाएगा कि पेशेंट को हमें डराना कि जब तक आप बिल पेमेंट नहीं करोगे आपका छुट्टी नहीं करेंगे, ये इस प्रकार की चीज़ें किस में आती है, आपकी फॉल्स इंप्रेसमेंट में आती है, मतलब सज़ा देना, यदि वो पैसा नहीं करेगा तो आपको क्या करेंगे, छुट्टी नहीं करेंगे, ठीक है। फिजिकल और केमिकल रेस्ट्रेंट भी होता है, ठीक है, यदि आप छुट्टी नहीं करोगे, यदि आप पेमेंट नहीं करोगे, यदि आप पैसा नहीं करोगे, बहुत सारी चीज़ें होती है ना कि जैसे पेशेंट नहीं सुनता है तो पेशेंट का आपको बोलते हैं कि आप यदि ऐसा नहीं करोगे तो हम आपको बांध देंगे, रेस्टोरेंट कर देंगे, तो इस प्रकार इंजेक्शन लगा देंगे, डराते हैं ना, तो ये फॉल्स इंप्रेसमेंट में आता है, ठीक है। कभी कभी हम पेशेंट के साथ वालों को भी डराते हैं कि हम इंजेक्शन लगा दें, तो इस प्रकार की सारी ही चीज़ें किस में आती है, आपकी फॉल्स इंप्रेसमेंट में आती है, ठीक है। भाई जो भी चीज़ें हैं ना आपको जो बताई है, माल प्रैक्टिस, सारे जो भी टोर्ट्स वगैरह बताएं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टोर्ट्स हैं और आने वाले आपके सीएचओ के एग्जाम में देखने को ज़रूर मिल सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। चलिए अब बात करेंगे हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या देखने को मिलेगा, आप बात करेंगे हम नेग्लिजेंस हो गया, इसका जो राइट आंसर है आपका फॉल्स इंप्रेसमेंट है, ठीक है, फॉल्स इंप्रेसमेंट है, क्योंकि क्या कर रहे हैं, example of the intentional torts है, ये आपके जानबूझ के किया गया टोर्ट्स है, ठीक है। 65 नंबर के क्वेश्चन का बात करेंगे। अब 40 year of the old patient is admitted, admitted क्या लिखा है, 120 mg of the injection ceftriaxone. What is the amount of the medicine that has to given for the patient 1 mg to dilute with the 10 ml water of the injection, ठीक है। तो यदि यहाँ पे पूछा गया है कि यदि एक पेशेंट है, ठीक है, आप 40 ईयर ओल्ड पेशेंट है, मतलब 40 साल का बंदा है, उसको क्या देना है, mg of the injection 1200 mg देना है, ठीक है। What is the amount of the medicine has to given for the patient one vial 1 mg to the diluted, ठीक है। तो इसको कितने में डाइल्यूट करोगे, तो टोटली ये यदि आपको वन एम एल को वन वाइल में डाइल्यूट करोगे तो ट्वेंटी वन हंड्रेड ट्वेंटी को, को कितने में करोगे, ऑब्वियसली बात है कि ट्वेंटी एम एल में हम इसको डाइल्यूट करेंगे, ठीक है। तो ये सिंपल से क्वेश्चन है इस प्रकार के, जैसे मैंने अभी ड्रग कैलकुलेशन के क्वेश्चन बताए थे वैसे ही सेम क्वेश्चन है, ठीक है, आपको इसको याद में रखना, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का बात करते हैं, which of the following can be used to validate the effectiveness of the nurse patient communication, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है आपसे कि which of the following can be used to validate, ऐसा कौन सा मेजरमेंट है कि जिससे हम यूज़ कर सकते हैं या वैलिडेट कर सकते हैं, ठीक है, नर्स पेशेंट कम्युनिकेशन को, ठीक है। तो क्या health assessment, patient feedback, change in the patient psychological condition, change in the medication pattern, ठीक है। तो सबसे बेस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यदि आपको आपने कोई सा भी काम किया, ठीक है, not no not Talking about the communication skill but all, ठीक है। यदि आप पेशेंट को कोई सा भी प्रोसीजर करने जा रहे हो, कुछ भी करने जा रहे हो, यदि आपको पेशेंट से फीडबैक नहीं मिलेगा तो डेट वो आपके लिए सेटिस्फाई आपका जो वर्क हैगा वो नहीं रहेगा, ठीक है। तो यदि पेशेंट का जो फीडबैक है, जो पेशेंट का फीडबैक है वो आपके हित में ही, मतलब that is called the communication skill is good, ठीक है। तो आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो आपके लिए अच्छा है, ठीक है। तो हम यदि हमें असेसमेंट करना है, ठीक है, हमें असेसमेंट करना है पेशेंट के कम्युनिकेशन स्किल का, तो सबसे बेस्ट तरीका है कि भाई आपको पेशेंट का फीडबैक चाहिए, ठीक है। विदाउट पेशेंट के फीडबैक आप नहीं कह सकते कि जो आपने नर्स पेशेंट जो रिलेशनशिप है वो आपका मेंटेन है, ठीक है। चलिए 63 नंबर के क्वेश्चन पे देखिए, जो सी एच ओ के एग्ज़ाम है वो सी एच ओ के एग्ज़ाम हमेशा ऐसे ही होते हैं, किसी भी तरीके के कोई अलग से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें नहीं किया जाता है। इस टाइप के ही क्वेश्चन आपसे आने वाले सी एच ओ एग्ज़ाम में ही पूछेंगे। But you should have to clear, clear आपका जो माइंड है बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है, कि किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, आपके कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए, तब जाके आप क्या कर सकते हो, एक सी एच ओ के एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन का जो लेवल है, क्वेश्चन का लेवल आपके सामने मैं बता रहा हूँ और इससे अलग कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। लैंग्वेज चेंज हो सकता है, ठीक है, लैंग्वेज पूछने का तरीका चेंज हो सकता है, बट जो कंटेंट है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सेम रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए, While administering oxygen the the oxygen, ठीक है, the purpose of the maintaining water level in the humidifier is to, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछिए, जब आप एक ऑक्सीजन को एडमिनिस्टर करते हो, जब वो जार में आप क्या करते हो, वाटर को इनपुट करते हो, तो उस वाटर का यहाँ पे क्या पर्पस है, ठीक है, what is the purpose of the water in the humidifier, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा है prevent drying of the nasal mucosa, promote air entry, prevent wastage of the oxygen, aid in the oxygen transport, ठीक है। तो भाई ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया गया आपसे सी एच ओ में, I think सभी लोग इसका आंसर दे सकते हो, prevent drying of the nasal mucosa, ठीक है। तो राइट आंसर यही जाएगा, ठीक है। यदि आप इसको ह्यूमिडिफायर को मेंटेन करोगे तो भी आ, सभी लोगों को पता है कि हमारे जो नोस नेसल के थ्रू जब भी हम ऑक्सीजन देते हैं तो वो हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जाती है। यदि वो ड्राई रहेगी तो सिंपल सा है कि वो हमारे नेसल म्यूकोसा को क्या करेगा, डैमेज कर देगा। तो we should prepare for this. तो हम क्या करते हैं कि हम जार में क्या करते हैं कि पानी को लेवल को मेंटेन करके रखते हैं, जिससे क्या हो कि जो एयर जा रही है वो मोइस्ट होके जाए, ठीक है, जिससे क्या हो कि पेशेंट की आ, को, को डिस्कम्फर्ट ना होगा, पेशेंट को इरिटेट ना होगा, पेशेंट को क्या है कि यहाँ पे प्रिवेंट फ्रॉम द इंजरी, ठीक है। तो इन चीज़ों से बचाने के लिए हम उस पेशेंट को ड्राई एयर ना दे के हम क्या कर सकते हैं, मॉइस्ट एयर पेशेंट को प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो I hope इसका आंसर आप सभी लोगों के सामने दिख गया होगा। 68 नंबर के क्वेश्चन का बात करते हैं, patient reports 4 hour after the having the clean wound without laceration, ठीक है। भाई क्या है यहाँ पे सिंपल सी चीज़ें, reports चार घंटे हो गए हैं और पेशेंट को क्या है कि क्लीन वुंड है विदाउट लेसेसरेशन, मतलब उसको किसी भी प्रकार का कोई भी लेसेसरेशन नहीं है। He had taken the T T ten year before, ठीक है। अब उसने क्या करा है कि टीटी का जो डोज है वो दस साल पहले लिया है, ठीक है। The next step and the management is, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि आप as a C H O what is the next step for you, है ना, एट अ सब सेंटर, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, उस बच्चे को फुल कोर्स दोगे क्या, या सिंगल डोज ऑफ टीटी दोगे क्या, या tetanus immunoglobulin and first dose of the TT दोगे क्या, या टीटनस इम्यूनोग्लोबुलिन टीटी डोज दोगे क्या। तो बताइए यहाँ पे as a nursing officer, as a C H O, as a community health officer आपके लिए क्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा therapeutic treatment for the patient. Full course of the TT given, बिल्कुल नहीं, फुल कोर्स दे ही नहीं सकते, क्योंकि फुल कोर्स कैसे देंगे बताइए, आप खुद ही बताइए कि how to give the full course, ठीक है। तो फुल कोर्स नहीं दे सकते, ना ही उसको लेसेसरेशन हुआ है, और सबसे मेन इंपॉर्टेंट है कि पहले वो यहाँ पे टीटी का डोज ले चुका है, तो फुल कोर्स नहीं देंगे, ठीक है। यहाँ पे यदि ज़्यादा होता है, यदि उसको लेसरेशन वगैरह हो रहा है तो हम देते हैं, ठीक है। Single dose of the TT, बिल्कुल राइट। हम क्या करेंगे, उसको एक सिंगल डोज दे देंगे। देन क्या है, चार घंटे हुए, क्लीन वुंड है, नो लेसरेशन, तो डेट मीन्स कॉल क्या है, उसको हम सिंगल वुंड दे सकते हैं। या अब लेसरेशन होगा, यदि आपकी जो स्किन वगैरह डैमेज वगैरह हो जाएगी तो हम उसको फुल कोर्स देंगे। और बिफोर टेकिंग द हिस्ट्री, ठीक है, हम क्या करेंगे, उसका हिस्ट्री चेक करेंगे, देन उसके बाद पूछेंगे, उससे पूछेंगे आपको कभी पहले टीटी के डोज लगे या नहीं लगे, ठीक है। तो फिर इस प्रकार से हम इसका डोज दे सकते हैं। इसमें आपको टीटी के रिगार्डिंग चीज़ें पढ़ के जाना है, क्योंकि ये सिंपल सिंपल सी चीज़ें आपके सीएचओ की कुर्सी पे जब आप बैठे रहोगे तो आपसे पूछी जाएगी, ठीक है। ये चीज़ें हैं और कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें नहीं पूछी जाएगी। नेक्स्ट नंबर के क्वेश्चन का बात करेंगे, the nurse is a receiving the patient in the trauma emergency, ठीक है। To feel the skin temperature of the her patient the nurse use, ठीक है। What is the important question, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है एक, एक नर्स नहीं है, ठीक है। सोच लो आप, the C H O is receiving a patient in the trauma emergency, ठीक है। मान के चलिए आप सी एच ओ की कुर्सी पे बैठे हो और आपके पास एक पेशेंट आता है, ठीक है। पेशेंट आता है और to feel the skin temperature of the her patient the nurse क्या करेंगे आप, उसको टेम्परेचर को फील करने के लिए कैसे करोगे? आपके पास ना तो थर्मामीटर है ना किसी चीज़ का इंस्ट्रूमेंट है, तो what is the next important thing for you, ठीक है। तो बेस ऑफ द हैंड, ठीक है, क्या आप उसके बेस से पता लगा पाओगे कि the patient is suffering from the fever, ठीक है। फिंगर टिप से पता लगाओगे कि that is patient having the fever, ठीक है। Palmar surface of the hand, palmar surface से you can identify and the dorsal surface of the hand, ठीक है। क्या आप डोर्सल सरफेस से पकड़ के पता लगा पाओगे कि the patient is suffering from the fever, ठीक है। तो बिल्कुल राइट, यदि आप डोर्सल सरफेस से पकड़ के लगा पता पाओगे तो हाँ you can little bit idea कि patient is having the hot, ठीक है। हाँ, तो base of the hand, base of the hand से ज़्यादा हम कंफर्म नहीं कर सकते हैं, फिंगर टिप से तो ज़रा भी नहीं कर सकते, और palmar surface of the hand से नहीं कर सकते, कैसे करते हैं कि यहाँ पे तो अधिक से ज़्यादा पसीना वगैरह सब कुछ होता है, ठीक है। तो बिल्कुल राइट आंसर। और as a C H O nursing officer आप लोग सभी लोगों का आंसर क्या जाता है, dorsal surface of the hand, ठीक है।
तो आई होप यहाँ से आपकी चीज़ें क्लियर हुई होगी, ठीक है। तो आज का जो सेशन है, आज का जो सेशन आप सभी लोगों के लिए बेहतरीन से बेहतरीन रहा है। कल हम बात करेंगे 70 से लेके नेक्स्ट अपकमिंग क्वेश्चन का, ठीक है। तो बिल्कुल ही आपके क्वेश्चन है, मैंने यहाँ पे 10 क्वेश्चन करवाए हैं, ठीक है। 10 क्वेश्चन करवाए, और साथ में मैंने है ना 50 से ज़्यादा क्वेश्चन आप सभी लोगों को बता दिए हैं, ठीक है। 50 से ज़्यादा क्वेश्चन बता दिए और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं जो कि आपको एग्जाम में हो सकता है आप गलत करो या सही करो, बट यदि आपको CHO के एग्जाम में इस प्रकार का कंटेंट देखने को मिल गया आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए, तो आपके लिए बैलेंस गुड रहेगा, ठीक है। तो आई होप आपको आज का क्लासेस समझ में आया, आया होगा। यदि आपको आज का क्लासेस समझ में आया हो तो चैनल का लिंक ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कर दीजिए और ये वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कर दीजिएगा। बिफोर एग्जाम में सारे ही क्वेश्चन पेपर आपके सामने ही का निचोड़ निकाल दूंगा, ठीक है। फिर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा, फिर you feel the very confident. और साथ में आप एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ें भी पढ़ के रखिएगा, ठीक है। थ्योरी ज़रूर पढ़ना है, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग का थ्योरी बहुत अच्छे से रिवाइज़ करना है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। तो आई होप आपको क्लास समझ में आया होगा। नेक्स्ट अपकमिंग जो क्लास होगा एट्थ नंबर का, वो आपके सामने कल डील किया जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट कल क्लास में। जब तक वीडियो का लिंक ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much guys. और भाई क्लास का जो फीडबैक है वो फीडबैक ज़रूर दे दीजिए कि आपको क्लासेस कैसा समझ में आ रहा है, कैसा नहीं आ रहा है, क्या हमको और एक्सप्लेनेशन को नीड ऐड करने की ज़रूरत है या नहीं है। तो यदि आप लोग क्लास देख लेते हो तो आपकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि भाई आप क्लास का रिव्यू लास्ट में दे दो, ठीक है। इससे क्या रहता है कि यदि, यदि आप क्लास का रिव्यू देते हो तो हमारे लिए एक रिवॉर्ड रहता है कि हाँ बच्चों को हमारा क्लासेस समझ में आया या नहीं आया, या फिर प्लस में क्या है कि हमको भी पता होना चाहिए कि हमें क्या ऐड करना चाहिए या क्या ऐड नहीं करना चाहिए। तो it is a your responsibility, ठीक है। तो अभी जो एक क्वेश्चन मैंने आपको डील करवाया था कि फीडबैक, ठीक है, तो आप लोग फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो thank you so much guys, keep watching us, keep supporting us, thank you so much guys.